नमस्ते आवरिवान मेरे चानल पर आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है विशु कोकर हम होली का दहन क्यों करते हैं या फिर हम होली का क्यों मनाते हैं यह हम सभी तो जानते हैं क्योंकि हमारे समय पे तो हम दादा जी से या पे किताबों में काहनिया पढ़ते थे और हमें एक थोड़ा सा अवेर भी रहते थे, जानने का थोड़ा सा इच्छा रहते थे, लेकिन आज के समय में मैं क्या देखती हूँ, जो आज के जनरेशन है, वो इंटरस्टेट जादा नहीं होती है, चीजे जानने के लिए कि इसके पीछे का क्या है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, म एक देत्य राजा थे, हिरनकश्व, जिन्होंने ब्रह्मा जी की पूजा करके, उनसे वर्दान प्राप्त किया था, कि मुझे कभी भी म्रत्यू ना प्राप्त हूँ, जिस वज़े से वो बहुत ही जादा उनको एहंकार हो गया था, कि मुझे तो कोई नहीं मार सकता, इट म अगनी में जल नहीं सकती तो होलिका को बोला गया कि उन्हें प्रहलाद को लेकर अगनी में बैटना है ताकि प्रहलाद अगनी में जल जाए और होलिका को कुछ भी नहीं हो। लेकिन उसका उल्टा हुआ, प्रहलाद विश्णू के परमभक्ते, विश्णू ने उसी वक्त होलिका का वो वर्दान को खत्म कर दिया, और वहाँ पर होलिका जल गई, और प्रहलाद को कुछ भी नहीं हो, इसलिए हम हर साल होलिका का त्योहार मनाते हैं, हम लकडियां एकटा करते हैं, होली पूजन करते हैं, मतलब अगनी की पूजन, विश्णू जी की पूजन करते हैं, तो इस त्योहार से हम बेसिकली ये समझते हैं, कि बुराई पर अच्छाई की जीत हैं, कि कोई बुरा करेग सो जरूर उसको एक ना एक दिन उस चीज का भोगना ही पड़ता है इस जीवन में तो इसलिए हम होली का मनाते हैं सो मेरे तरफ से आप सभी को happy होली अच्छे से आप होली celebrate करो next day जो होली है वो colors वाली होली होती है सो उसके लिए प्लीज आप अच्छे से अपने face पर oiling करके जाओ क्योंकि काफी लोग पक्का color लगा देते हैं और जो बहुत मुश्किल से हटता है इतने chemical आते हैं उससे cancer होने की भी डर होता है हमारी body पर proper oiling करके जाओ number two जब भी आप colors खेल रहे हैं काफी पिछकारी मार देते हैं गुभारा मार देते हैं तो गोगल लगा के जाएं क्योंकि हमारी eyes बहुत sensitive होती है उनको protect करिये मतलब ये चीज़े आप lenient symmetry कोशिच करिए पके रंग से नहीं जो गुलाल आते हैं उनसे खेलिए पानी कभी कम से कम यूज करिए